Hey guys good afternoon welcome back to my YouTube channel कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप बढ़िया से होंगे। आज जो है हम एक motovlogging का वीडियो डाला था मैंने पीछे, उसमें मैंने पूरा आपको फ़ोन का माउंट करना सिखाया था। तो उस वाली वीडियो पे आपने ढेर सारा प्यार दिखाया, बहुत सारे कमेंट किए हैं आपने। तो ये जो है, ये वाली वीडियो जो है, ये सेकंड पार्ट रहेगा। और इस वाली वीडियो में आपको मैं एक्सप्लेन करूँगा एक माइक का सेटअप जो है अपने helmet में आपको कैसे करना है, क्योंकि वो चीज़ वहाँ लैग कर रही थी। मेरी ऑडियंस जो है वो मुझे कमेंट कर रही थी कि आपने जो है बाकी सब परफेक्टली समझा दिया कि मोबाइल को कैसे माउंट करना है, लेकिन जो माइक का सेटअप है ना, बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है लोगों को, उनको पता नहीं है कि माइक को कैसे एडजस्ट करना होता है gopro में, या आपका फ़ोन है, अगर आपने फ़ोन भी माउंट किया है तो माइक का बहुत इशू जो है रहता है। सो पहली वीडियो का लिंक जो है मेरी डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा इस वीडियो की, या आपको ऊपर कार्ड शो हो रहा है तो वहाँ से आप क्लिक करके देख सकते हो motovlogging का सेटअप जो है फर्स्ट वीडियो, उसमें पूरा आपको माउंट mobile phone holder कैसे लगाना है एंड chin mount को कैसे प्रॉपरली माउंट करना है। तो इसमें हम सिर्फ माइक के लिए स्पेसिफिक बात करेंगे कि एक माइक कैसे लगाना, एडजस्ट करना है अपने helmet के अंदर। So let's start without wasting any time. तो पहले जो है ये यहाँ मेरी माइक यहाँ पे लगी हुई है। अब मैं आपको ये पैडिंग उतार के दिखाता हूँ। ये ये उतारा मैंने यहाँ से। थर्ड पैडिंग जो है ये है गाइस, जैसे आप ये देख रहे हो मेरी, एंड ये देख रहे हो वायरिंग जो है ये पूरी अंदर डाली हुई है मैंने इसमें। एंड इसमें एक सेल होता है माइक वाला जो अंदर आपको दिख रहा है ये। तो ये वाली माइक जो है ये Boya का BY-M1 Pro वाली माइक है। तो अंदर वाला जो थर्माकोल है वो मैंने निकाल दिया हुआ, यहाँ इसकी स्पेस बनाई है सेल रखने के लिए, क्योंकि आपको पता है कि ये काफ़ी हार्ड होता है, तो सिर पे जब आप helmet पहनते हो तो ये कंफर्टेबल नहीं हो पाता है, इसलिए मैंने इसकी एक स्पेस बनाई है अंदर वाली साइड। तो यहाँ ये रखोगे इसको। और ये वाली माइक मैंने क्यों ली, क्योंकि इसमें इस वाली माइक है ना Boya M1 Pro, M1 नहीं, M1 तो मोस्ट कॉमन सारे यूज़ करते हैं, लेकिन जो M1 Pro है वो बहुत अच्छा माइक है। इसमें Noise cancellation का भी एक ऑप्शन है, जैसे ये देख रहे हो आप सामने मैं दिखाता हूँ आपको। तो एक तो कैमरा वाला आ गया स्विच, तो कैमरे पे हमें रखना है। एंड ये देखो माइनस टेन बी जो यहाँ पे लिखा हुआ है, Noise cancellation आपको रखनी है। अगर मुझे ये अभी और ज़ीरो पे रखना है तो ज़ीरो हो जाएगा, तो माइनस टेन बी का इसका कहने का मतलब ये है कि आप जब वीडियो शूट कर रहे हो ना, तो आप जब बोल रहे हो तो बाहर की जो नॉइज़ रिडक्शन हो जाती है, मतलब जब मैं बात करूँगा तो बाहर वाली आवाज़ नहीं आएगी माइक से, तो अगर मैं चुप हो जाऊंगा तो बाहर वाला आवाज़ जो है माइक जो है कैच करेगा। इसको कहते हैं Noise cancellation. तो आम माइक्स में ये चीज़ नहीं होती है, माइनस टेन बी जो इसमें ये लेवल होता है Noise cancellation का। आवाज़ भी अच्छी देती है। एंड gopro hero 9 जिस जिसके पास है उसमें ये फिट भी अच्छा बैठेगा माइक, मतलब कोई आवाज़ फटने का कोई दिक्कत नहीं है। तो ये वाला माइक जो है इसमें जो वायरिंग है एक्स्ट्रा, जितनी भी वायरिंग है जैसे ये देख रहे हो इतनी सारी, तो ये हमने पैड के अंदर डालनी है। जैसे ये पूरा है ना, तो इसमें थर्मोकोल के अंदर मैंने रैप करी थी, अभी मैंने टेप निकाली, अब मैं कोई बात नहीं, आप लोगों के लिए मैंने खोल लिया एक बार से फिर सेटअप अपना, क्योंकि बहुत टाइम लगता है इसको रैप करने में। तो ये मैंने निकाल के अब इसको एडजस्ट करना है। एंड ये देखो सामने आप कह रहे थे कि सामने कहाँ रखनी है माइक जो है, ये यहाँ से वायर आई हमारी इसकी, एंड ये मैंने यहाँ टेपिंग की हुई है प्रॉपरली, क्योंकि अगर आप बिल्कुल फ्रंट रखोगे अपने helmet के सामने तो तब भी जो है आपकी आवाज़ फट जाएगी। तो ये भी एक रीज़न है कि इसको थोड़ा साइड रखना है, मतलब माउथ से, ताकि आपकी सांस की आवाज़ ना चले। एंड ये अंदर वाली साइड रहे, और बाहर की जब हवा पड़ती है ना helmet पे तो वो भी नहीं गिरनी चाहिए। अगर यहाँ रखोगे तो तब भी हवा का नॉइज़ आएगा, और ना ही आप पीछे रख सकते हो कहीं। अगर पीछे रखोगे तो सर की वजह से ना जो बोल पा रहे हो वो क्लियरली नहीं बोल पाओगे। तो ये वाला माइक जो है Boya M1 Pro जो मैंने कहा, ये आप अपने Smartphone के साथ भी यूज़ कर सकते हो। Smartphone का जो पूरा चिन वाला माउंट वो सेटअप करके वो आप इस्तेमाल कर सकते हो इस माइक को, कोई दिक्कत नहीं है, पूरी फुल आवाज़ जो है आएगी। लेकिन इसका माइक का जो कॉस्ट है ना, थोड़ा इन्वेस्टमेंट आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी। मतलब मान लो फोर्टीन हंड्रेड का ये माइक है तो फोर्टीन इसमें एम वन आता है बोया का एम वन, सिर्फ वो भी काफ़ी अच्छा माइक है, लेकिन जिस जिसके पास हीरो नाइन है उसमें वो माइक नहीं चलता एम वन वाला। तो एम वन प्रो जो है, जो ये वाला है, ये वाला उसमें सूटेबल है और फिट होता है मेरे पास बिल्कुल। मेरा आप motovlog कर चेक कर सकते हो, तो साउंड क्वालिटी एकदम प्योर है। माइक का बहुत दिक्कत था एंड uh, मैंने दो तीन चेंज कर ली तो बहुत फ्रस्ट्रेट था, लेकिन मुझे एंड इन दी एंड ये माइक मिली तो मुझे प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो मुझे ऐसा लगा कि मैं आप सब लोगों के साथ ये चीज़ शेयर करूं ताकि आप भी अपनी motovlogging अच्छे से कर पाओ और बहुत सारा प्यार दिखाओ। सो, अगर अगर आपको gopro का सेटअप helmet माउंट देखना है तो वो अभी मेरे चैनल पर देख सकते हो आप। मैं उस वीडियो का लिंक भी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो वहाँ से देख लेना। अगर आपको पहला पार्ट देखना है जिसमें मैंने फ़ोन को माउंट कैसे करना सिखाया है तो वो भी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा पार्ट वन। तो वहाँ से आप फ़ोन को माउंट कैसे कर सकते हो अपने helmet पे, वो भी आपको पता चल जाएगा। तो अभी रिसेंटली मैंने gopro के लिए अपग्रेड किया है, तो पहले मैं भी फ़ोन से ही motovlog करता था। सो आई होप गाइज आपको ये वाला वीडियो मेरा पसंद आया हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आप न्यू हैं इस चैनल पे। तो मैं मिलता हूँ आपके साथ नेक्स्ट व्लॉग में। एंड ये वाली लोकेशन जो है, हम अभी यहाँ Jammu the city of temples, ये अपना मुबारक मंडी सामने पैलेस दिख रहा है आपको, जैसे दिख रहा है। अगर आपको इस जगह का व्लॉग चाहिए द सिटी ऑफ टेम्पल्स का, मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, तो हम नेक्स्ट व्लॉग जो है इस जगह पे शूट करेंगे। और काफ़ी मुझे तो बहुत मॉडरेट लगी, अच्छी लगी। आप क्या सोचते हो इस बारे में वो मैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दें। तो मैं मिलता हूँ आपके साथ बाद में। Take care of yourself, take care, bye.